नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। कांग्रेस कांग्रेस के नेता राहुल गांधी इस समय देश में एक अहम यात्रा निकाल रहे हैं, भारत जोड़ो यात्रा। दो राज्यों का सफर कर चुकी है। तमाम दिनों में जिस तरह की तस्वीरें सामने आई हैं उससे ऐसा लग रहा है कि लोग, जनता इससे जुड़ना चाहते हैं, लेकिन संकट कहीं और है। संकट बहुत गहरा है। कांग्रेस को कांग्रेस जोड़ो यात्रा की जरूरत दिखाई दे रही है। नेतृत्व की गंभीर समस्या सामने आई है। जिस तरह से Rajasthan में खलबली मची है, हम सब जानते हैं कि Rajasthan में जो घटनाक्रम चल रहा है वह सिर्फ भारत जोड़ो यात्रा को ही खराब नहीं करेगा, बल्कि कांग्रेस एक बार फिर यह साबित करेगी कि वह देश में सरकार चलाने में अक्षम है। यह जो बड़ी समस्या कांग्रेस के भीतर है, इसे एड्रेस करने के लिए कोई नेता तैयार नहीं दिखाई देता। कि जिस समय इतनी अहम यात्रा कांग्रेस निकाल रही है, कन्याकुमारी से कश्मीर तक इतने हजारों किलोमीटर का सफर तय कर रही है, ठीक उसी समय उसके तमाम जो पुराने लोग हैं वह अपने पद को लेकर जिस तरह से गलीचता कर रहे हैं, जिस तरह से लड़ रहे हैं, भिड़ रहे हैं, उससे एक बात तो साफ दिखाई दे रही है कि नीचे के कैडर की तो छोड़ दीजिए, जो लोग मुख्यमंत्री हैं या मुख्यमंत्री पद के दावेदार हैं, वे सब भारत जोड़ो यात्रा को सफल बनाने से ज्यादा अपने निजी छोटे-छोटे हित को साधने में लगे हुए हैं। इसका सीधा कनेक्शन जो इस समय कांग्रेस में चुनाव हो रहा है, चुनाव की प्रक्रिया हो रही है, अध्यक्ष चुना जाना है। हम सब जानते हैं कि 2019 से कांग्रेस जो कुछ भी कह लीजिए इस समय देश की संसद में सबसे बड़ा विपक्ष है, उसके पास 19 से लेकर अभी तक कोई पूर्णकालिक अध्यक्ष नहीं है। एक के बाद एक वे सारे राज्यों को खोते जा रहे हैं, चाहे कर्नाटक हो, मध्य प्रदेश हो, गोवा हो, और पता नहीं Rajasthan. उत्तर पूर्व की बात तो हमने की ही नहीं, नॉर्थ ईस्ट की हमने बात की ही नहीं। हम गुलाम नबी आज़ाद को भी अगर छोड़ दें, लेकिन जिस तरह से गुलाम नबी आज़ाद कांग्रेस नेतृत्व पे निशाना साधते हुए गए, उन्हें एक्यूज करते हुए गए, उस समय भी यह सवाल हमने उठाया था कि जो कांग्रेस नेतृत्व है वह क्यों नहीं समझ पा रहा कि उसके लोग किस तरह से एक्ट करने वाले हैं। क्या कांग्रेस नेतृत्व को पता नहीं था कि Rajasthan में इतने बड़े पैमाने पर खलबली होगी और इस खलबली का जिम्मेदार कौन होगा? सवाल बहुत तीखा है कि आपकी लड़ाई, विपक्ष की लड़ाई ऐसी ऑर्गेनाइज्ड, ऐसी संगठित पार्टी से है जो चुटकियों में मुख्यमंत्री तक बदल देती है और कहीं कोई हंगामा नहीं होता। ऐसे में जो सांगठनिक ढांचा है कांग्रेस का, जिस तरह से निजी हित, राजनीतिक हित के ऊपर हावी दिखाई दे रहे हैं, उसमें बहुत जरूरी है कि कांग्रेस अपने नेतृत्व को मजबूत करे, मैसेज साफ दे, कब क्या करना है यह निर्धारित ऊपर से नीचे की ओर करे। मुझे लगता है कि इस समय, जिस समय भारत जोड़ो यात्रा चल रही है और इसे लेकर दूसरे ढंग की आशाएं सामने आ रही हैं, लोग जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे में कांग्रेस का खुद पर कांग्रेस का भरोसा होना वह बुनियादी चीज है जिसमें वह विफल होती दिखाई दे रही है। हम सब जानते हैं कि लगातार दावे हो रहे हैं, देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन लगातार कभी हनुमान का नाम ले रही हैं, कभी यह दावा कर रही हैं कि भारतीय रुपया बाकी विदेशी मुद्राओं से मजबूत है। लेकिन देखिए, आज ही सुबह रुपया फिर ऐतिहासिक गिरावट की ओर बढ़ा, शाम तक उसकी स्थिति और खराब हुई। सुबह सुबह 81.54 कीमत थी रुपए की एक डॉलर के बरक्स। सिर्फ इतना ही नहीं, हम सब देख रहे हैं कि भारत का विदेशी मुद्रा भंडार, जो बहुत अहम है किसी भी देश की अर्थव्यवस्था की मजबूती के लिए, वह कम हो रहा है। 16 सितंबर 2022 को जो हफ्ता खत्म हुआ, उसमें भारत का जो विदेशी मुद्रा भंडार है वह पांच दशमलव दो दो अरब डॉलर कम हुआ। यानी सीधा मतलब है कि विदेश से जो चीजें भारत को आयात करनी हैं उसके लिए हमारा भंडार कम हो रहा है। संकट के समय जिस तरह का माहौल है अंतर्राष्ट्रीय ग्लोबल इकोनॉमी का, उसमें यह साफ संकेत है कि भारत की अर्थव्यवस्था खराब हो रही है और यह किसी भी संकट को झेलने के लिए तैयार नहीं है। यह एक प्रवृत्ति है, टेंडेंसी है जो लगातार कुछ समय से बनी हुई है और भारतीय अर्थव्यवस्था को जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दावा था कि फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बनाएंगे, वह तो बहुत दूर, यहां पर रुपया लगातार गिर रहा है और इसे लेकर कहीं से भी कोई सजग इंटरवेंशन, हस्तक्षेप सरकार का नहीं दिखाई दे रहा। एक बात जो बहुत परेशान करने वाली है और शायद आपको भी उतना ही परेशान कर रही होगी जितना मुझे, रोज तकरीबन खबरें आ रही हैं महिलाओं पर हिंसा की, लड़कियों पर हिंसा की, बर्बर यौन शोषण की, बलात्कार की। इसमें Uttarakhand से जो खबर आई है वह तो रोंगटे खड़े करने वाली है, क्योंकि यहां पर पॉलिटिक्स का जो घालमेल है, सत्ता का जो घालमेल है, वह पूरी नंगई के साथ सामने उजागर हो रहा है। भाजपा के नेता, उनके बेटे आरोपी हैं अंकिता भंडारी की हत्या और यौन शोषण के। और इसके बाद जिस तरह से प्रशासन बचाने पर उतरता है, इस पूरे मामले की लीपापोती करने पे उतरता है, वह और ज्यादा खौफनाक है। आप देखिए कि रातों रात जिस रिजॉर्ट में अंकिता भंडारी काम करती थी उसे तोड़ दिया गया। जो सबूत मिल सकते थे, जो क्राइम सीन था, वह सारा का सारा ध्वंस कर दिया गया। और अब आप सुनिए अंकिता के पिता की कहानी, उनके दर्द को सुनिए। वह रो रो के कह रहे हैं कि सब कुछ खत्म हो गया, उन्हें कहीं से भी उम्मीद नहीं है न्याय की। परिजन कह रहे हैं कि जिस तरह से पूरे मामले को दबाने, रफा दफा करने, दूसरा मामला बनाने की कोशिश की जा रही है, इसमें आरोपी को पकड़ना, आरोपी के खिलाफ मजबूत केस बनना तो बहुत दूर की बात है। किस तरह से मामला टर्न करेगा, इस पर हमें और आपको निगाह बनाए रखनी होगी। विडंबना देखिए, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ जैसे नारे देने वाली सरकारें जब बेटियों पर हमला होता है तब यह बात कहती हैं। ये वही लोग हैं जो बिल्किस के बलात्कारियों को जब रिहाई मिलती है तब माला पहनाते हैं, तब जश्न मनाते हैं, मिठाई खिलाते हैं। और दिल्ली से महज कुछ किलोमीटर दूर मेरठ कमिश्नरी चौराहे पर देखिए, यह तस्वीर बता रही है कि आज की तारीख में किसी भी धर्म की महिला हो, उसके साथ किस तरह का सलूक होता है। यह मां बेटी मेरठ कमिश्नरी चौराहे पर पहुंची, पेट्रोल लेकर आत्मदाह करने के लिए पहुंची। वजह बहुत साफ, जिसे वह चीख चीख के कह रही हैं, छह साल पहले रेप हुआ था, कोर्ट ने दोषियों, आरोपियों के खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट तक दे रखा है, लेकिन गिरफ्तारी नहीं होती है। मां बेटी को गाली गलौज कर कर पुलिस प्रशासन भगा देता है। यह दो वाक़े यह बताने के लिए काफी हैं कि किस तरह का माहौल, किस तरह का नया भारत रचा जा रहा है और वह हम तमाम महिलाओं के लिए, पुरुषों के लिए कितना खतरनाक और खौफनाक है। देश विदेश में जब हमारे मंत्री बोलते हैं तब उसकी गूंज बहुत दूर तक दिखाई देती है, सुनाई देती है। मिसाल के तौर पर देखिए, देश के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने आरोप लगाया कि अमेरिका का जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वह भारत की कवरेज को लेकर बहुत बायस्ड है, यानी वह सही ढंग से नहीं दिखा रहा, उसके कुछ अपने नोशंस हैं, अपने पूर्वानुमान हैं, अवधारणाएं हैं, भारत के बारे में अच्छी तस्वीर नहीं दिखा रहा। और ठीक इसी समय भारतीय मीडिया ने, उसके एक टॉप चैनल ने, न्यूज़ चैनल ने दिलचस्प कारगुजारी की। अब आप देखिए, यह जो पूरा मामला है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं, यह बताता है कि भारत का जो कॉरपोरेट मीडिया है वह किस तरह से खबरों के साथ खेल कर रहा है। हमारे और आपके साथ खेल करते करते वह दो देशों के बीच किस तरह का तनाव पैदा करता है। यहाँ आपको जो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है यह रिपब्लिक भारत की खबर है। इस खबर का जो सोर्स है वह एक मजाक है, एक ट्वीट है। यह ट्वीट इसको किस तरह से इस राष्ट्रभक्त टीवी चैनल ने चीन में सेना द्वारा तख्ता पलट की खबर में तब्दील कर दिया, और यह मिसाल देश का नाम दुनिया भर में रोशन करने के लिए बहुत काफी है, पर्याप्त है। यहां हम जिस खबर का जिक्र कर रहे हैं उसका आधार बहुत दिलचस्प है, इसे बहुत ध्यान से देखिए, बहुत ही रोचक है खबर ये अपने आप में। यह जो सारा वितंडा रिपब्लिक भारत ने बिल्डअप किया, बनाया, इसका आधार था German news website Der Spiegel के संवाददाता जॉर्ज फाहरियान की एक व्यंग्यात्मक ट्वीट, एक जो ट्वीट थ्रेड उन्होंने किया, यानी मजाक में जो एक उन्होंने ट्वीट किए, लगातार कुछ ट्वीट किए, जिसमें क्योंकि ये बीजिंग के संवाददाता हैं, चीन में रहते हैं, तो वहां पर मजाक के लिए इन्होंने कुछ दिलचस्प हंसने हंसाने वाले फोटो खींचे और उनको ट्वीट में लगाकर यह बताने की कोशिश की कि देखिए किस तरह से चीन में सत्ता पलट हो रहा है। अब आपकी स्क्रीन पर ये तमाम ट्वीट और इनकी फोटो हम दिखा रहे हैं।
यह अपने आप में बताने के लिए काफी है, जहां पर साधारण नागरिक खड़े हैं, जहां पर टूरिस्ट खड़े हैं, जहां पर एक बुजुर्ग व्यक्ति सड़क पर जा रहा है, उस सबको किस तरह से रिपब्लिक भारत ने टीआरपी बटोरने के लिए 10 मिनट की रिपोर्ट बनाई और हमें और आपको परोसा। यहां इस खबर की इतनी डिटेल, इतनी विस्तृत जानकारी हम इसलिए दे रहे हैं क्योंकि यह महज इत्तेफाक है कि इसका खुलासा इतनी जल्दी हो गया, वरना अगर यह सामने ना आया होता तो सोचिए, चीन में तो हमने तख्ता पलट कर ही दिया था। बहुत से घरों में जहां पर उन लोगों ने खबर देखी, उन्हें लग रहा था कि वाकई चीन में सेना ने तख्ता पलट कर दिया। इस पूरे मामले में जब यह जानकारी उस संवाददाता तक, उस रिपोर्टर तक पहुंची, तो उसने जो ट्वीट किया वह भारतीय मीडिया के लिए बहुत बड़ा तमगा है। उन्होंने बताया कि दो चीजें इन्फिनाइट हैं, the universe and man's stupidity, यानी आदमी कितना बेवकूफ हो सकता है, किस तरह से बेहूदी हरकत कर सकता है। यहां ध्यान दीजिए कि यह सब कुछ भारतीय मीडिया के संदर्भ में बात हो रही है। इसकी मिसाल हम बार-बार देते रहते हैं। और अंत में देश के तमाम गौ भक्तों से एक आग्रह है, हाथ जोड़कर विनती है कि आप गायों को बचाने के लिए अपनी पसंदीदा सरकारों पर, मोदी सरकार पर, राज्य सरकार पर दबाव बनाइए। आप तो गाय के नाम पर इंसानों को मारते हैं, लिंचिंग करते हैं। एक गाय के बारे में खबर आ जाए, कितने लोगों की जिंदगी आपने तबाह की है, इसकी मिसाल नहीं है। लेकिन इस देश में एक लाख गायें मर चुकी हैं। एक लाख गायें, सोचिए, एक गाय के मरने की झूठी खबर फैलाकर आप दो तीन लोगों को मारने की परंपरा रखते हैं। यहां पर इस देश में एक लाख गायें मर चुकी हैं और पंद्रह राज्यों में बीस लाख से अधिक गायें इस खतरनाक बीमारी लुम्पी स्किन डिजीज, जो त्वचा की बीमारी है, उससे पीड़ित हैं। गाय पालकों की जान पर आई हुई है। बहुत से राज्य ऐसे हैं जहां पर सड़कों पर चलना मुश्किल है क्योंकि जगह-जगह गायें मरी हुई हैं। हमने ये भी खबरें और वीडियो देखे हैं कि किस तरह से सैकड़ों की तादाद में जो गायें मर रही हैं, इन्हें उठाने, इन्हें दफनाने के लिए कोई नहीं सामने आ रहा है। महामारी फैलने का खतरा असल खतरा है। लिहाजा तमाम बातों पर दावा करने वाली सरकारों को और तमाम गौ भक्तों को असल में गौ पालकों के पक्ष में खड़ा होना चाहिए। यह जो स्किन डिजीज तमाम राज्यों में फैल रही है, यह पहले से कमजोर भारतीय अर्थव्यवस्था, संकट में फंसी कृषि को और ज्यादा तबाह करेगी। लिहाजा मोदी सरकार से आप तमाम एक ही स्वर में मांग कीजिए कि इंसानों की नहीं, कम से कम गायों की तो वह फिक्र करें। शुक्रिया।